Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. मैं फिर से आ गया हूं आपके बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ। आप ऑब्जर्व कर रहे होंगे कि पिछले कुछ दिनों से मैं बहुत सारे अलग-अलग जो PhD के इंस्टीट्यूट्स हैं जहां पे PhD की होती है, चाहे वो CSIR इंस्टीट्यूट्स हों, चाहे वो ICMR इंस्टीट्यूट्स हों, वहाँ पे PhD की अपॉर्चुनिटी जो है उसका नोटिफिकेशन निकल के आ रहा है और मैं उसके बारे में आपको अपने वीडियोज़ के थ्रू बता रहा हूँ। आज उसी सिलसिले में मैं एक नया वीडियो बना रहा हूँ जो कि CSIR का एक इंस्टीट्यूट है IGIB, जिसको Institute of Genomics and Integrative Biology बोलते हैं। कमाल का इंस्टीट्यूट है, बहुत ही अच्छी फैसिलिटीज़ हैं, बहुत अच्छी फैकल्टी है और अगर हम जो इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बोलें या वहाँ पे जो मशीन्स हैं, जो वहाँ पे जो प्रोटोकॉल्स फॉलो होते हैं, या ऐसा कहना चाहिए कि वहाँ पे जो आपकी जो आपको रिसर्च का एक्सपोजर मिलेगा वो बहुत कमाल का मिलेगा। तो उसका IGIB का नोटिफिकेशन आ चुका है, तो इस वीडियो में मैं उसके बारे में आपसे बताने वाला हूँ। तो सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिल जाएंगी और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा सारी डिटेल्स जानने के लिए। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आपको चैनल पे दिया जाने वाला कंटेंट पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपका सब्सक्रिप्शन ही हमारा मोटिवेशन है और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो हम और मोटिवेटेड होकर आपके लिए और बेहतर कंटेंट लेकर के आते रहेंगे। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। तो ये वेबसाइट देख लीजिए और इस वेबसाइट के अलावा यहाँ पे जो भी PDF डॉक्यूमेंट अवेलेबल होगा उसको अपने Telegram Group के ऊपर पोस्ट कर दूंगा। Telegram Group का भी लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको मिल जाएगा, आप ज़रूर Telegram Group ज्वाइन कर लें। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे ही नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप देख सकते हैं PhD January 2025 program advertisement. अब आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप एक नया जो, अ, PDF डॉक्यूमेंट है उसको आप ओपन कर पाएंगे। तो यहाँ पे सारी डिटेल्स दी हुई हैं, जल्दी से इसको स्टडी कर लेते हैं। तो CSIR IGIB का ये प्रोग्राम है, जनवरी 2025 में यहाँ पे एडमिशन इसके थ्रू होगा। अब देखते हैं कि कौन-कौन से एरियाज़ में यहाँ पे PhD करवाई जाती है। Chemicals and system biology, genomics and genome editing, genome informatics, digital health and AI, functional biology, microbiology, infectious diseases, RNA and cell biology, skin biology, structural biology. तो अब यहाँ पे देखिए एक बहुत बेहतरीन एरिया भी है यहाँ पे, डिजिटल हेल्थ एंड AI। तो काफ़ी, अ, आजकल बूम में ये एरिया है, AI से जो भी रिलेटेड चीज़ें हैं वो आजकल काफ़ी ज़्यादा बूम में है। तो ये जनरली हर जगह पे यहाँ पे रिसर्च इस तरीके की नहीं होती है। CSIR IGIB में मैं ऐसी चीज़ें देख रहा हूँ जो यहाँ पे अलग देखने को मिल रही हैं। तो आप अगर चाहें तो आप अपना जो एरिया ऑफ रिसर्च है उसको बना सकते हैं। अब देखते हैं कि जो, अ, यहाँ पे PhD है वो किसके, किस संस्थान के अंडर में है। तो आपको पता होगा कि CSIR की अपनी एक बॉडी है जिसको हम लोग ACSIR बोलते हैं। ACSIR का फुल फॉर्म है Academy of Scientific and Innovative Research, ACSIR। तो जो आपको डिग्री मिलेगी PhD की वो ACSIR के थ्रू ही मिलेगी। अब एप्लीकेशंस की जो डेडलाइंस वगैरह हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, उनको डिस्कस कर लेते हैं। जो स्टार्टिंग डेट है यहाँ पे फॉर्म भरने की वो 11 अगस्त 2024 से शुरू हो जाएगी। लास्ट डेट जो है वो 16 सितंबर 2024 है, शाम को 6 बजे तक।
First round of interviews जो हैं वो फोर्टीन अक्टूबर टू सिक्सटीन अक्टूबर चलेंगे। मोड ऑफ इंटरव्यू जो ये होंगे फोर्टीन से सिक्सटीन वाले, ये ऑनलाइन इंटरव्यूज़ होंगे। और इसके बाद जो सेकेंड राउंड ऑफ इंटरव्यूज़ होंगे ये इन पर्सन इंटरव्यूज़ होंगे, यानी कि आपको फिजिकली प्रेजेंट रहना पड़ेगा और इनकी डेट जो है वो 11 नवंबर से 15 नवंबर तक होगी। अब फैकल्टी मेंबर से जो इंटरेक्शन होगा वो आपका फोर्टीन टू फिफ्टीन नवंबर 2025, 2024 होगा, सॉरी। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो एप्लीकेशन का लिंक ये अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप फॉर्म भरने में इंटरेस्टेड हैं तो यहाँ पे क्लिक करके आप फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको फॉर्म भरना है और आप CSIR IGIB में अप्लाई करने में इंटरेस्टेड हैं तो दो तीन बातें यहाँ पे कुछ खास हैं, उसको देख लेते हैं। तो before you start please ensure to register your candidature on the ACSIR admission portal. तो क्योंकि ये ACSIR के अंडर में इंस्टीट्यूट आता है, इसीलिए आपको यहाँ पे पहले ACSIR में अपने आप को रजिस्टर करवाना पड़ेगा। जो आपको वहाँ से रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा उस रजिस्ट्रेशन नंबर को आपको यहाँ पे फॉर्म फिल करते समय उसका यूज़ पड़ेगा, उसको आपको देना पड़ेगा। Next, CSIR IGIB को आपको one of the preference choose करना पड़ेगा ACSIR के रजिस्ट्रेशन फॉर्म में। और ACSIR का फॉर्म जब भरेंगे तो वहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा और ये नंबर मैंडेटरी होगा, इस नंबर का आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा जब आप IGIB का फॉर्म भर रहे होंगे। तो are you eligible to apply for PhD at CSIR IGIB, क्या आपकी एलिजिबिलिटी है? तो यहाँ पे सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिए हुए हैं, इसको पहले समझ लेते हैं। तो कैंडिडेट के 60% मार्क्स होने चाहिए ट्वेल्थ स्टैंडर्ड बोर्ड एग्जामिनेशन से आगे तक, और आपको CGPA को कन्वर्ट कर लेना है परसेंटेज में। आपके पास मास्टर्स की डिग्री होनी चाहिए, चाहे MSc हो चाहे MTech हो, 60% marks in any branch of life science, biotech, chemistry, physics, maths, computer science और अलाइड सब्जेक्ट। अब यहाँ पर भी आपको CGPA अगर दिया गया है तो परसेंटेज मार्क्स में आपको कन्वर्ट करना ही पड़ेगा। S C S T students की बात करें तो यहाँ पे 5% मार्क्स का रिलैक्सेशन है, 55% मार्क्स भी अगर आपके पास हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। Candidates who are awaiting results for the highest qualifying examination are eligible to appear for the interviews. तो रिजल्ट अवेटेड कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, बस बशर्ते उनके पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरी तरीके से पूरा होना चाहिए at the time of the interview, admission के टाइम पे, सॉरी। फेलोशिप की बात करते हैं तो कैंडिडेट के पास किसी भी हाल में CSIR UGC, DBT JRF, ICMR JRF या इसके इक्विवेलेंट होनी चाहिए। Fellowship conditions should allow the candidate to work in CSIR lab and on CSIR projects. तो आपके पास यहाँ पे खुद की फेलोशिप होनी चाहिए, इंस्टीट्यूट आपको फेलोशिप नहीं देने जा रहा। इसके अलावा बहुत कन्फ्यूजन रहता है गेट वाले स्टूडेंट्स को कि गेट के स्टूडेंट्स क्या अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, तो यहाँ पे साफ तौर पे बताया गया है GATE score is not a valid fellowship criteria for MSc MTech candidates. तो अगर आपके पास MSc MTech है और गेट का एग्जामिनेशन क्वालिफाई करके आए हैं तो तब पर भी आप यहाँ पे CSIR के IGIB में PhD नहीं कर सकते। आपके पास कोई भी फेलोशिप प्रोग्राम क्वालिफाई होना चाहिए। अब नेक्स्ट देखते हैं अपर एज लिमिट यहाँ पे 28 ईयर्स है एज ऑन 16 सितंबर 2024। तो इतनी तारीख को आपको मैक्सिमम एज लिमिट 28 होनी चाहिए।
एज लिमिट थोड़ी सी रिलैक्सड है S C S T O B C और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए। अप्लाई कैसे करना है? सबसे पहले तो आप रजिस्टर कर लीजिए ए सी एस I R के पोर्टल पे, यहाँ पे उसका लिंक दिया हुआ है। उसके बाद आप फिर जो C S I R I G I B का फॉर्म है उसको फिल कर सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि registration number A C S I R का यहाँ पे लगेगा। डिजिटल पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ की ज़रूरत पड़ेगी, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, subjects, university, year of passing, ये सारी चीज़ें फिल करनी पड़ेंगी। A succinct research written research proposal, तो आपको एक रिसर्च प्रपोजल भी यहाँ पे लिखना पड़ेगा। रिसर्च प्रपोजल में क्या-क्या चीज़ें लिखनी होंगी उसमें देखिए, title of proposal, introduction on the problem, what is not known, how do you aim to solve it, ये सारी चीज़ें आपको लिखनी पड़ेंगी। और if you, you can add one page hand drawn computer made schematic diagram, तो आप चाहें तो डायग्राम भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। टोटल प्रपोजल जो है वो 1500 वर्ड से कम का होना चाहिए, एक्सक्लूडिंग द फिगर, फिगर हटा करके। Whole proposal with figure should be uploaded in the single PDF file, ठीक है। Now you are ready to start application. तो सबसे पहले आप आई जी आई बी का फॉर्म यहाँ पे क्लिक करिए, आई जी आई बी का फॉर्म ओपन हो जाएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करके ही फॉर्म फिल करना शुरू करिएगा। सिलेक्शन किस बेसिस पे होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इंटरव्यूज़ दो तर, दो इंटरव्यूज़ होंगे, एक ऑनलाइन इंटरव्यू और एक इन पर्सन इंटरव्यूज़, तो उसके बारे में मैंने बता दिया है। अब देखिए इंटरव्यूज़ के बारे में यहाँ पे मेंशन है, the interviews are aimed at assessing the suitability of the candidate. Candidate will be evaluated for the ability to comprehend, analyse and reason. Research proposal submitted उसके ऊपर भी होगा, और candidate should be ready to make a short 5 minute presentation, no slides, based on their research interest and research proposal submitted. तो जो अभी आपने रिसर्च प्रपोजल सबमिट किया है उसके ऊपर आपको 5 मिनट का प्रेजेंटेशन देने की ज़रूरत पड़ेगी और यहाँ पे कोई भी स्लाइड्स वगैरह आपको ले जाने की अनुमति नहीं होगी। जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल होंगे C S I R I G I B, P H D program में सेलेक्ट होंगे, उनका नाम डिक्लेयर कर दिया जाएगा इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे within a week of interviews. एक हफ्ते में इंटरव्यू के इनको, अ, बता दिया जाएगा। Selected candidates are required to join C S I R I G I B before the last date of joining, last date joining से पहले। Admission into the C S I R I G I B P H D program is subject to verification, सारी चीज़ों का वेरिफिकेशन होगा, कोई टी ए डी ए आपको नहीं पे किया जाएगा इंटरव्यूज़ वगैरह में आने के लिए। ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। तो उम्मीद है कि ये सारी जानकारी आपके लिए यूज़फुल रही होगी और आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर में आई जी आई बी में अप्लाई करेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much, have a good day.